दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि क्यों किसी व्यक्ति की मृत्यु के बाद उसका जल्दी से संस्कार किया जाता है।
I rzeczywiście się
आखिर लाश को जलाने की क्यों जल्दी होती है?
Nasi
गरुड़ पुराण में लिखा है कि जब तक गांव या मोहल्ले में किसी की लाश पड़ी होती है तब तक घरों में पूजा नहीं होती और किसी घर का चूल्हा नहीं जलता।
bardzo Ale
किसी की मृत्यु पर कोई शुभ काम नहीं किया जा सकता। समय रहते मृत व्यक्ति का अंतिम संस्कार करने से उसकी आत्मा को परलोक में उत्तम स्थान मिलता है। गरुड़ पुराण की माने तो अगर किसी मृत व्यक्ति का अंतिम संस्कार नहीं होता तो उसकी आत्मा को मुक्ति नहीं मिलती और मृत्यु के बाद वो प्रेत बनकर भटकती रहती है और कष्ट भोगती है। सनातन धर्म में मनुष्य के लिए जन्म से लेकर मृत्यु तक सोलह संस्कार बताए गए हैं। कहते हैं जलाते वक्त लाश के हाथ और पैर बांध दिए जाते हैं। ऐसा करने के पीछे कारण होता है कि व्यक्ति के शरीर पर पिशाच कब्जा न कर सके। हिंदू धर्म में सूर्यास्त के बाद कभी भी दाह संस्कार नहीं किया जाता। यह माना जाता है कि सूर्यास्त होने के बाद अंतिम संस्कार करने से मृत्यु व्यक्ति की आत्मा को परलोक में कष्ट होता है। इसीलिए सूर्यास्त होने के बाद किसी की मृत्यु हुई तो उसे अगले दिन सुबह ही जलाया जाता है। इतना ही नहीं, जलाने से पहले घर और रास्ते में पिंडदान करने से देवता व पिशाच खुश हो जाते हैं और लाश अग्नि में समा जाने के लिए पूरे तरीके से तैयार हो जाती है। दोस्तों, आपका इस बारे में क्या कहना है हमें comment के माध्यम से ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। हम आपको मिलते हैं एक अगली वीडियो में।